क्या आप लोगों को याद है कि हमने अपने पिछले सत्र में क्या सीखा था? बिल्कुल सही। हमने सीखा था कि एक चर वाले रैखिक समीकरण कैसे बनाए जाते हैं। दोस्तों, चलिए अब इस सत्र में देखते हैं कि एक चर वाले रैखिक समीकरणों को हल कैसे किया जाता है। हम इस समीकरण को अपने पिछले सत्र में देख चुके हैं। चलिए अब इस समीकरण में x के मान को ढूँढने की कोशिश करते हैं। हम एक समीकरण को एक तराजू के जैसे समझ सकते हैं। अगर तराजू के दोनों पलड़ों में बराबर वज़न है तो तराजू संतुलित होता है। एक समीकरण भी ठीक इसी प्रकार का होता है। इसमें बाएँ पक्ष और दाएँ पक्ष के व्यंजकों का मान बराबर होता है। संख्याओं को वज़न के समान समझें। तो हमारा काम x का ऐसा मान ढूंढना है जिससे समीकरण का संतुलन ना बिगड़े। क्या आप सोच सकते हैं कि x का मान कैसे निकाला जाए? योजना यह है कि हमें बाएँ पक्ष में किसी तरह इन सभी संख्याओं को हटाकर सिर्फ़ x रखना है और यह करते समय दोनों पक्षों को संतुलन में रखने के लिए हमें दाएँ पक्ष से भी कुछ हटाना पड़ेगा। अगर हम यह करने में सफल होते हैं तो x का मान दाएँ पक्ष की संख्या के बराबर होगा। इस कदम पर एक समीकरण को एक तराजू के जैसे समझना हमारी मदद करेगा। हम जानते हैं कि यदि हम तराजू के एक पलड़े में कुछ वज़न डालते हैं तो तराजू को संतुलित रखने के लिए हमें दूसरे पलड़े में भी बराबर वज़न डालना होगा। इसी प्रकार यदि हम एक पलड़े से कुछ वज़न हटाते हैं तो हमें दूसरे पलड़े से भी बराबर वज़न निकालना होगा। इसी प्रकार हम अपने समीकरण में चार संक्रियाएँ कर सकते हैं। वे हैं जोड़, घटाव, गुणन और विभाजन। अगर हम एक पक्ष में कोई संख्या जोड़ते हैं तो हमें दूसरे पक्ष में भी वही संख्या जोड़नी पड़ेगी। इसी प्रकार यदि हम कोई संख्या घटाएँ, किसी संख्या से गुणा करें या भाग दें, तो हमें वह संक्रिया दोनों पक्षों में करनी पड़ेगी। तो आइए अब इस समीकरण को हल करें। सबसे पहले हम देख सकते हैं कि यहाँ से इस 50 को हटाना सरल है।
तो हम दोनों पक्षों से 50 घटा देते हैं। अब यह समीकरण ऐसा बन जाता है। हमें मिलता है कि तीन गुणा x 30 के बराबर है। तो हमारा अगला कदम क्या होना चाहिए? अब हमें इस तीन से छुटकारा पाने की जरूरत है। क्योंकि तीन को x से गुणा किया जा रहा है, हम इस पद को तीन से भाग करके तीन से छुटकारा पा सकते हैं। पर फिर हमें दाएं पक्ष को भी तीन से भाग करना पड़ेगा। इस प्रकार बाएं पक्ष में तीन और तीन आपस में निरस्त हो जाते हैं और दाएं पक्ष में तीस को तीन से भागने पर दस आता है। तो अंत में हमें x का मूल्य 10 उपलब्ध होता है। तो इस सत्र में हमने एक चर वाले रैखिक समीकरण को हल करना सीखा। अगले सत्र में हम ऐसे समीकरणों को हल कैसे करें, यह बेहतर समझने के लिए कुछ और उदाहरण देखेंगे।